सबसे पहले सेबी ने क्या कहा है ये समझना जरूरी है। मोहित, आपसे जानेंगे, आ, क्या पहले नियम थे जब बच्चों के नाम पर निवेश करते थे तब भी जो माता पिता होते थे वो आ, आ, बच्चों के नाम पर निवेश करते थे, लेकिन अब जो सेबी का नया सर्कुलर है उसमें क्या अलग है?
देखिए स्वाति, अ, सबसे पहले तो ये जानना बहुत जरूरी है कि माइनर के नाम पर इन्वेस्टमेंट्स को सेबी काफी टाइम से बढ़ावा देने की कोशिश कर रही है और ऐसा इसलिए है कि अ, अमूमन निवेशक के बिहेवियर में देखने को आया है कि वो जो खुद के नाम पर निवेश करते हैं वो सबसे पहले निकाल भी देते हैं। छोटी सी जरूरत होगी, कहीं पर कुछ गोल अचीव करना है, कहीं पर कुछ एसेट परचेज करना है, कहीं पर भी थोड़ी सी लिक्विडिटी की रिक्वायरमेंट हुई, आप सबसे पहले अपने म्यूचुअल फंड को रिडीम कर लेते हैं। पर यह देखने में आया है अनुभव में कि माइनर के नाम पर जब इन्वेस्टमेंट होता है तो वो आप अपने बच्चों के भविष्य के लिए, उनके फ्यूचर के लिए निवेश करते हैं और उसे अक्सर इन्वेस्टर जो है वो रिडीम नहीं करते हैं और वो बहुत लंबी अवधि के लिए निवेश बना रहता है। तो इसे प्रोत्साहन देने के लिए सेबी बहुत सालों पहले अलाउ करता था कि आप अपने बच्चों के नाम पर अपने खुद के अकाउंट से निवेश कर सकते हैं और पैसा खुद के अकाउंट में ले सकते हैं। दो हज़ार उन्नीस दिसंबर में सेबी ने इस क्लॉज को चेंज कर दिया। ए एम एल गाइडलाइंस के चलते उन्होंने ये कहा कि अगर आपको माइनर के नाम पर निवेश करना है तो माइनर का ही बैंक में खाता होना अनिवार्य है और उसी अकाउंट से पैसा जाना चाहिए और उसी अकाउंट में रिडेम्पशन पर पैसा आएगा। तो इससे जो माइनर के नाम पर निवेश होते थे वो काफी आ, कम हो गए, because अक्सर लोग अपने बच्चों के नाम पर बैंक में अकाउंट्स नहीं खुलवाते हैं और ये एक एक आम प्रचलन सी बात है कि लोग अपने ही नाम पर निवेश कर रहे थे। अभी पंद्रह मई को, बारह मई को सेबी ने फिर एक सर्कुलर निकाला है और कहा है कि अब वापस माइनर के नाम पर अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो पेरेंट्स अपने बैंक अकाउंट से कर सकते हैं, अगर कोई लीगल गार्जियन है तो वो अपने बैंक अकाउंट से कर सकते हैं माइनर के नाम पर निवेश, या फिर माइनर के अकाउंट से जहां पर पेरेंट्स दूसरे अकाउंट होल्डर है, लीगल गार्जियन दूसरे अकाउंट होल्डर है, वहां सब वहां से भी निवेश किया जा सकता है। बशर्ते इसमें एक ही कंडीशन है कि जब रिडेम्पशन होगा और जब आपको वापस पे आउट आएगा तो वो माइनर के ही बैंक अकाउंट में दिया जाएगा, वो वापस पेरेंट्स के अकाउंट में नहीं जाएगा। तो माइनर का खाता तो आपको खुलवाना ही पड़ेगा, बच्चों का अकाउंट खुलवाना पड़ेगा, पर निवेश के लिए उसकी आवश्यकता नहीं है। जब आप उसे रिडीम करना चाहते हैं, जब रकम को वापस लेना चाहते हैं, तो उस केस में आपके पास में माइनर का अकाउंट होना अनिवार्य है।